Hello, welcome back to my channel. मैं Neelam आपके साथ और फ्रेंड आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। हम लोग भी अच्छे हैं। तो मैंने लंच के लिए palak paneer बना रही हूँ तो उसकी मैंने तैयारी कर ली है। पालक को मैं साफ़ करके धो के रख दूँगी और आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही अच्छी एक टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ।
गुड़ हम लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं, लेकिन हम ना अपनी साइड मतलब उधर का जो मिलता है, जो मेरे मायके की तरफ़ जो मिलता है, वो वाला गुड़ मैं खाती हूँ। लेकिन जो यहाँ मिलता है, वो गुड़ हमें पसंद नहीं है। तो मतलब है तो वो भी गुड़, अभी मैं दिखाती हूँ। तो ये इस तरह का गुड़ है जो यहाँ पे मिलता है। तो मैं इसको अब खाना है तो थोड़ी सी इसको टेस्टी बना लेती हूँ। हम यहीं रहना है तो धीरे धीरे अब आदत डालते हैं यहीं का खाने की। अभी तो मैंने थोड़ा सा मंगाया है कि देख लेती हूँ उसका टेस्ट कैसा है। अब इसको खाने लायक बनाती हूँ और मैं कैसे बना रही हूँ खाने के लायक इसको तो चलो देख लेते हैं।
देखो, मैंने इसमें ना थोड़ा सा एक से दो चम्मच घी डाल के मैं मखानों को रोस्ट कर लूँगी। तो आप इसमें खाली मूंगफली और गोला भी डाल सकते हैं, नहीं तो खाली आप मूंगफली भी डाल सकते हैं, नहीं तो कोई भी ड्राई फ्रूट भी आप डाल सकते हैं। देखिए, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये है मेरे पास थोड़े से तिल, इनको भी मैं डालूँगी इसमें और और इसमें डालूँगी मूंगफली। ये मूंगफली मतलब मेरे पास कच्ची है, कच्ची का पैकेट था, कैंटीन से आया था। अब आप इसमें रोस्ट करी हुई भी मूंगफली डाल सकते हैं, उसको बस छीलना पड़ेगा और इनको रोस्ट करना पड़ेगा, टाइम उतना ही लगेगा दोनों में। तो बस मैंने इसी को रोस्ट कर लूँगी। ये मैंने ले लिया है गोला, जो सूखा गोला आता है, इसको चक्कू से कट कर लिया और अब मैं इसमें ग्राइंड कर लूँगी। ये बहुत ही कम टाइम में हो जाता है इस तरह से, और वैसे कसो तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो बस मैं इस तरह से सारे ड्राई फ्रूट तैयार कर लूँगी। तो मैंने गुड़ को फोड़ के तैयार कर लिया है, मतलब इसको बट्टे से फोड़ लिया है गुड़ को अच्छे से। और सारे ड्राई फ्रूट भी देखिए इधर मैंने भून के पीस लिए हैं, और पीसना बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं है, मतलब थोड़ा दरदरा मैंने पीस के तैयार कर लिए हैं। बस इसमें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और टेस्टी तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसमें हम गुड़ डाल देंगे ऐसे ही कढ़ाई में, सूखी कढ़ाई में, मतलब कोई घी वगैरह हमें यूज़ नहीं करना है, बस घी में आप रोस्ट कर सकते हैं ड्राई फ्रूट को। और बस इसमें डालना है बिल्कुल दो बड़ा स्पून भर के पानी, और इसमें बिल्कुल कम गैस पे इसको गुड़ को पिघला लेंगे, अच्छे से पिघल जाएगा ये। और पानी की क्वांटिटी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं रखनी है, बस दो बड़े चम्मच पानी डाल दीजिए इसमें। और उसके बाद कम गैस पे गुड़ को अच्छे से पिघला लेंगे और इसमें ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है, एक उबाल आएगा इसमें और उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। बहुत ही जल्दी और बहुत झटपट ये बन जाती हैं गुड़ की मिठाई जो बनती है। गुड़ के चक्के भी बोलते हैं इसको, गुड़ की कतली भी बोलते हैं, पट्टी भी बोलते हैं गुड़ की, तो <laughs> वो आप कुछ भी नाम दीजिए, मेरे यहाँ तो गुड़ के चक्के भी बोले जाते हैं इनको।
देखिए अब इसमें उबाल आ गया है ना तो मैं अब गैस बंद कर दूँगी, बस इतना ही इसमें टाइम लगता है, बाकी तो टाइम ड्राई फ्रूट वगैरह में भूनने, तैयार करने में लगता है। और ये प्रोसेस आप ज़रूर करें, इस गुड़ में क्या होता है, गुड़ खुले में बनता है तो इसमें कुछ घास के तिनके और कुछ कण आ जाते हैं मिट्टी वगैरह के तो गुड़ को छान लें। मेरा मन नहीं मानता, मैं छान लेती हूँ। उसके बाद मैं सारे ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर दूँगी इसी में।
I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild.
तो बस इसको दो मिनट बाद मैं इसमें कट करूँगी। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ एक चीज़, जो मैं गुलाब के जो फूल हम चढ़ाते हैं ना, ये है देसी गुलाब। मेरे यहाँ तो बहुत सारा लगा है, लेकिन आपको भी कहीं पूजा वगैरह में मिलता है ना गुलाब तो उसकी पत्तियों को छाया में सुखा ले। तो ये मतलब फ्रेश फूल की है, गुलाब की है और ये दो दिन पहले का है और ये कल का है। तो मैं इस तरह से तीनों मैं मंदिर के ऊपर जो ये जगह होती है यहीं पे सुखा लेती हूँ, जो पूजा में फूल चढ़ते हैं और इनका बहुत ही अच्छा पाउडर बन जाता है। कोई फेशियल बनानी है, लिप बाम बनाना है तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। घर में इस तरह से गुलाब का पाउडर यूज़ कर लें, उपटन वगैरह बना रहे हैं तो उसमें डाल लें। और जब भी मैं इसका कुछ बनाऊंगी तो आप लोग के साथ तो ज़रूर शेयर करूंगी। तो अभी ये सूख जाएगा और जब मैं इसका पाउडर बनाऊंगी तब मैं आप लोग के साथ शेयर करूँ। जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ, चीज़ों को घर में तैयार करने से वो सस्ती भी पड़ती हैं और प्योर भी रहती हैं। तो चलिए अब कर देख लेते हैं फटाफट palak paneer की रेसिपी। तो इसलिए मैंने पालक को धो लिया है और इसको मैं रख दूँगी कुकर में उबलने के लिए। को धो के मैं इसको खुला ही पकाऊंगी, बस कुकर का ढक्कन नहीं लगाऊंगी, बस इस तरह से रख दूंगी। इससे ना पालक का कलर चेंज नहीं होता है, एकदम ग्रीन रहता है। कई बार पालक ना ज़्यादा हम कुकर में सीटियाँ लगा के पकाते हैं तो उसका कलर ऐसे हो जाता है जैसे साग होता है ना, थोड़ा डल आ जा, हो जाता है। तो इसमें मैंने डाल दिया है प्याज, हरी मिर्च को चॉप करके डाल दिया और इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूंगी। बाकी सारे मसाले ऐड कर देंगे। इनको मसालों को अच्छे से हम भून लेंगे और इसके बाद मैं डाल दूंगी इसमें टमाटर की प्यूरी। इसको भी अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद मैंने डाल दी है कस्तूरी मेथी, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये है पालक की प्यूरी जो हमने बनाई है और बस ये बन गया बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप इस palak paneer में ऊपर से भी तड़का लगा सकते हैं, खड़ी लाल मिर्च जो होती है, सूखी लाल मिर्च उनका और देगी मिर्च, तेज़पत्ता, उनका ऊपर से भी तड़का लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इस तरह से ही बनाती हूँ। तो गुड़ की मिठाइयाँ कतली हमारी हो गई है बिल्कुल तैयार कटने के लिए। तो मैं इसमें निशान लगा देती हूँ, लेकिन अभी हम इसको निकालेंगे नहीं। दो मिनट बाद इसको निकालना, जैसे हल्के से गर्म में ही कट लगा देना और उसके दो मिनट बाद इन पीसेस को निकाल लेना। बहुत ही अच्छे बन के तैयार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो चलिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Okay, bye bye.